अस्सलाम वालेकुम I hope आप सब खैरियत से हैं। मेरी वीडियोस को पसंद करने के लिए, मेरी चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप सबका तहे दिल से शुक्रिया। मैं आपके साथ अपने एक्सपीरियंसेस शेयर करती रहती हूँ इस्लाम में आने के बाद और इस्लाम के वो पहलू आपके सामने लाती हूँ जो मैंने पहले समझने में गलती की थी और अब मुझे क्रिस्टल क्लियर समझ में आने लगे। अल्हम्दुलिल्लाह। इसमें से इस्लाम का एक मोमिन होने का सबसे स्ट्रॉन्ग पिलर है Namaz. हम Namaz को ना एक मेयर बोलते हैं ना कि पढ़नी पड़ेगी, इस ढंग से देखते हैं। पर मैं अब Namaz को एक अलग ढंग से देखने लगी हूँ। मुझे ऐसा लगता है कि मुझे पाँच वक्त की Namaz इसीलिए पढ़नी चाहिए क्योंकि मुझे अपने दिल की सारी बातें उस अल्लाह से शेयर करनी चाहिए जिसने ये पूरी दुनिया बनाई है, जिसने पूरा यूनिवर्स बनाया है, जिसने हर चीज़ बनाई है, जो हर चीज़ पे कादिर है। जब हम अपनी माँ को बहुत याद करते हैं और जब हमारी माँ हमारी आँखों से ओझल हो जाती है, तब हमें एक अलग ही तरह की बेचैनी महसूस होती है। तब हमें ऐसा होता है, कब मेरी माँ मेरे सामने आ जाए और मैं उससे अपने दिल के हाल शेयर कर लूँ, क्योंकि हम जानते हैं कि अगर दुनिया में हमें सबसे ज़्यादा कोई प्यार करता है तो वो हमारी माँ होती है। पर आप ज़रा सोचिए, अल्लाह ताला ने अपनी मोहब्बत को माँ की मोहब्बत के साथ कंपेयर करके उस पर सेवेंटी टाइम्स ज़्यादा का इजाफा किया है। अल्लाह अपने बंदे से सेवेंटी टाइम्स ज़्यादा माँ की मोहब्बत से ज़्यादा प्यार करता है। क्या आप समझ सकते हैं कि वो हमसे कितनी मोहब्बत करता है? और वो हमसे चाहता ही क्या है आखिर? पाँच वक्त की Namaz, रोज़े रखना, चैरिटी करना, ये ये एक बेसिक चीज़ें हैं। और हम पाँच वक्त की Namaz को फ़र्ज़ के साथ साथ हम शायद इस तरह भी तो ले सकते हैं ना कि दिन में पाँच मर्तबा उस खालिक के साथ अपने दिल के हाल बताएँ, उस खालिक के सामने अपनी ख्वाहिशात रखें, उस खालिक के सामने दुआएँ मांगे जो हर चीज़ पे कादिर है। हमारी ज़िंदगी में ना हमने हर जगह बाउंड्री सेट करके रखी है कि हमारे लिए क्या मुमकिन है और क्या मुमकिन नहीं है, पर हम भूल जाते हैं कि वो अल्लाह है जिसके लिए सिर्फ एक कुन की बात है। इसीलिए ये जो पाँच वक्त की नमाजें होती है ना, ये हमें अल्लाह से हमेशा करीबी करती है। हम अगर उसे एक फ़र्ज़ अदा करने के ढंग से पढ़कर छोड़ देंगे तो ये हमारे लिए काफ़ी नहीं होगा। हम Namaz के हर सजदे में अल्लाह के सामने झुक जाए, अल्लाह के सामने अपने आप को पूरी तरह हम सौंप दे कि या अल्लाह मैं तेरे सामने झुक जाती हूँ, या अल्लाह मैं तेरे सामने झुक जाता हूँ, मैं अपने आप को तुझे सौंप देता हूँ, मैं अपने जज्बात, अपने हालात सब तेरे हवाले करता हूँ, तू मेरे लिए बेहतर से बेहतरीन फैसले कर। Namaz हमारी ज़िंदगी में वो रोल प्ले कर सकता है जिसका हमें अंदाज़ा भी नहीं है।
हमारे लिए ना हमेशा एक बोलते हैं ना, एक इंसान ज़रूरी होता है जिससे हम हर हर चीज़ शेयर कर सके, पर हम भूल जाते हैं कि हमें किसी की ज़रूरत ही नहीं है। जब हम पांच वक्त के Namaz के आदी हो जाएंगे ना, तब हमारे लिए हर चीज़, हर दोस्त, हर हर एक हर एक रोल हमारा Namaz में अदा हो जाएगा। ना हम कभी डिप्रेस फील करेंगे, ना हम खुद को कभी अकेला महसूस करेंगे और ना हमारी ज़िंदगी में कोई कमी होगी, क्योंकि जो दिल से अल्लाह के सामने खुद को सौंप देते हैं ना, अल्लाह उनकी दुआ कभी रद्द नहीं करता। बेशक वो सब्र मांगता है, बेशक वो आजमाइश करता है, पर वो उसकी दुआ कभी रद्द नहीं करता। इतना मैं यकीन के साथ कह सकती हूँ, भरोसे के साथ कह सकती हूँ, क्योंकि मेरा अल्लाह जानता है कि मैंने उससे मांगी हुई हर दुआ उसने मेरी कबूल की है। तो मुझे ये भी यकीन है कि अगर दिल से आप भी मांगोगे तो वो किसी की दुआ रद्द नहीं करता, वो हर किसी से मोहब्बत करता है। मेरे अल्लाह के सामने पांच वक्त की Namaz फ़र्ज से ज़्यादा एक दोस्त की खोज में, एक दिल के हाल शेयर करने वाले की खोज में अगर आप करेंगे ना, तो आपके लिए ज़िंदगी बेहतर हो जाएगी, आपकी ज़िंदगी में सुकून आ जाएगा। इसीलिए मैं आप सबसे दिल से कहती हूँ कि आप लोग Namaz का एक नज़रिया बदल दें। आपके Namaz में ये भी ऐड कर ले कि मुझे मेरे अल्लाह से अपने दिल के सारे हाल शेयर करना है, मुझे मेरे अल्लाह से दोस्ती करनी है, क्योंकि मेरा अल्लाह मुझे वो उस तरह समझ सकता है जिस तरह दुनिया में कोई नहीं समझ सकता। अस्सलाम वालेकुम।